ओ थाने निवणी करूँगो बादम बादे करने जी मादी अद जी सु करने जी सुनू मरमा पाविन तीसो ओ अरे जी सुनू मरमा पाविन तीसो ओ जी थाने में निवणी करूँगो बादम बादे ओ थाने निवणी करूँगो बादम बादे बादम बादी अद जी सुनू करने जी सुनू बादम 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 तो सबसे पहली बाद भिकाजी में बचन दियो मां गडड़ै नीव लगा भवानी गड़ै नीव लगां ओ जी देश नो कीरो भवन चुनालो लेशिनों किरों भव निचुनायो बीकानों शेहर बसायो रे जग दंबा मारी अद जी सुनों ओ धाने मेनी बड़ी करामे ओ बारामे बाले करणल मारी ए विनती सुनों ओ धने मेनी करुबा बादमा दिच दंबा मारी अद जी सुनों ओ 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 तेमा ओ ओ ओ पीकारी का धाकराम पीका सिरेक दो ए अपिकारी का धाकराम हम पीका के है का कोई अग जग दी ठेका करो दिया पीखा ले लोए वाधिर पीका नो नगे से पसाए करण नमारी वो पती हो शेको जी मुलतान केद में घरबाई सारो ब्या भवादी घरबाई सारो ब्या घरबाई सारो ब्या अक्सर में इस बात को निश्चित रूप से कहने का प्रयास करता हो कि आपके विका निल जिले में पूगले खाजुवालर के बीच में जा स्रगुना भाई का सस्राल हुआ करता था उसी गाउं के एक भाती सिर्दार थे जिनका नाम था राव शेको जी बाती जब दुनिया में वो थे करणी माता थी तो उन्होंने इस बात को सुईकार नहीं किया कि करणी को शक्ती है कई लोग उनको कहते थे कि देखो इतना बड़ा चमतकार है माते शुरी का साक्षात रूप इस धरती पर आया है लेकिन राव शेको जी इस बात से सहमत नहीं होते थे उनका मानना था कि ऐसा हो इनी सकता इट इस नौट पॉसिवल यह संभव नहीं है समय अपनी गति से चलता रहा पहले जमीन के लिए जगड़े हुआ करते थे गायों के लिए जगड़े हुआ करते थे इसने स्वाबीमान के लिए युद दुआ करते थे और ऐसी बात में एक बार मुलतान और राव शेखोजी के बीच में अन्बन हो गई मुलतान सिंद प्रांत में आजकर यहीं पाकिस्तान में और मुल्तान की फोजा रावशेकोजी पर वार चट गई युद्ध हो उसी दिन रावशेकोजी के गर में उनकी बेटी की बारात आने थी उसी दिन युद्ध हो गया रावशेकोजी हार गए मुल्तान का राजा दे फोजा जो थी वेने हुकम दियो और राव शेको जी ने बंदी बना और जेल में बंद कर दिया पूरी जीवन बार तक जिस रेक्ति ने नहीं माना लेकिन जब ऐसी मुश्किल आई तो उनके मन में एक भाव आया कि मैं एक बार इस बात कर प्यास को करो फिर बात में एक बात है तो मैं तो नहीं मानता नास्थिक होी हूग और उसी सुने राव शेको जी ने मात्यश्री को भिंती की बोले मा आजी राव शेको हार गया और इधी तूग शक्ति को रूप है इधी वास्तं में आप शक्ति अवत्तार हो तो आज भगत याद करें मातेश्वनी पदारो कहा जाता है कि जब यतनी पुकार की गई तो मा करणी ने कवणी रो रूप धारन कियो यानि चील का रूप बनाया और भगत जब याद किया तो चील बन कवणी को रूप धारन कर राव शेकोजी नी मदद वास्ते मा पहुंची और अपने पंजों में राव शेकोजी ने पगट दिया आकाश में उडाती उडाती जटे बेटी चमनी में फेरा खा रही थी और जब कन्यादान का जब वक्त आया पंडित ने कहा कि बाप ने बुलाओ चारों तरफ लोगों ने देखा कि अब क्या होगा और उसी समय राव शेकोजी दुमापुर लाके उतार दिया चारों तरफ करनी माता की जेजे कारोई ये पर आप लोग भी बोल दीजिएगा बली करनी मातिकी